हेलो दोस्तों, मैं आपके साथ में मनीषा झा लेकर आई हूं आपके लिए एंटरटेनमेंट का डबल डोज। इंडस्ट्री में अक्सर जेंडर पे गैप को लेकर खबरें आती रहती हैं। फीमेल एक्ट्रेसेस को मेल एक्टर की तुलना में कम पे किया जाता है। ऐसे में कई एक्ट्रेसेस इसे लेकर अपनी आवाज़ भी उठा चुकी हैं। हाल ही में खबरें आई कि एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण ने बैजू बावरा फिल्म के लिए मना कर दिया। दरअसल ये फिल्म संजय लीला भंसाली की है। इसमें दीपिका और रणवीर सिंह को कास्ट करने की खबरें हैं, लेकिन दीपिका पादुकोण ने फिल्म में अपने को स्टार रणवीर सिंह के बराबर फीस लेने की मांग की थी और ना मिलने के कारण वे फिल्म से बाहर हो गई। हाल ही में हसीन दिलरुबा फिल्म में नजर आई तापसी पन्नू ने कलाकारों के बीच पे इनइक्वालिटी का मुद्दा जोर शोर से उठाया है। उन्होंने कहा कि ज़्यादा पैसे मांगने वाली महिला कलाकार को एक मुश्किल के रूप में देखा जाता है। वहीं यदि कोई पुरुष कलाकार अपनी फीस बढ़ाता है तो इसे सफलता का संकेत माना जाता है। तापसी ने आगे कहा कि यदि कोई फीमेल एक्ट्रेस ज़्यादा फीस की डिमांड करती है तो उसे टफ और प्रॉब्लमेटिक बता दिया जाता है। वहीं यदि कोई मेल एक्टर ज़्यादा फीस मांगता है तो यह उसकी सफलता का प्रतीक कहा जाता है। अंतर यह है कि जिन मेल एक्टर्स ने मेरे साथ करियर की शुरुआत की वो मेरी तुलना में तीन से पाँच गुना ज़्यादा कमाते हैं। जैसे जैसे हम हाई स्टार कैटेगरी में जाते हैं तो यह अंतर बढ़ता जाता है। तापसी के इस बयान ने उस मांग को हवा दे दी है जिसे पहले कई एक्ट्रेस उठा चुकी हैं। सभी जानते हैं कि अभिनेता अक्षय कुमार फिल्म इंडस्ट्री के सबसे ज़्यादा फीस लेने वालों में से एक हैं। फिल्म गुड न्यूज़ में उनकी को स्टार रही करीना कपूर ने इक्वल पेमेंट की मांग उठाई थी। एक प्रोग्राम के दौरान इस फिल्म के प्रोड्यूसर करण जौहर से उन्होंने कहा था कि उनको भी अक्षय जितना ही पेमेंट किया जाए। एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा ने भी कम पेमेंट को लेकर कई बार अपनी आवाज़ उठाई है। उन्होंने कहा था कि ये मैं हर साल फील करती हूँ, ख़ास तौर पर तब जब आप एक बड़े एक्टर के साथ फिल्म करते हैं। ऐसा नहीं है कि ये बस इंडिया में ही होता है, बल्कि ऐसा अमेरिका में भी किया जाता है। मैं सीधे बोलती हूँ, अगर किसी फिल्म में एक फीमेल रोल है और उससे बड़ा मेल एक्टर जुड़ा है तो आपकी वर्थ को इतना कंसीडर नहीं किया जाता। बात करें अनुष्का शर्मा की तो फिलहाल इन दिनों अनुष्का शर्मा फिल्में प्रोड्यूस कर रही हैं, लेकिन अनुष्का ने भी पेमेंट को लेकर होते भेदभाव पर बात की थी। उन्होंने कहा था कि अगर मेरे कद जैसा कोई एक्टर होता तो भी उसे मुझसे ज़्यादा भुगतान किया जाएगा, क्योंकि वो एक लड़का है। आदमी जब तक चाहे तब तक काम कर सकते हैं, लेकिन महिलाएं तभी तक ठीक है जब तक वे यंग हैं। ऐसे में अगर आप आउटडोर शूट पर हैं तो आपको पता है कि मेल एक्टर को आपसे बेहतर कमरा मिलने वाला है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। एंटरटेनमेंट से जुड़ी और भी चटपटी खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।